हाई गैस स्वागात आपसे विगा टिक्निकल एडलन्स में में हूं इलियास दोस्तों वोट्सब हम सबकी ज़रुरत बन चुका है ज्यादातर लोग अपने पर्सनल और कॉमर्शियल यूज़ के लिए वोट्सब यूज़ करते लेकिन कई लोगों ये पूछा है क्या लेंलायन नंबर से वोट्सब चला सकते हैं या नहीं तो इसका ज़ब है हाँ आज हम आपको बताएंगे के लेंलायन नंबर से वोट्सब केसे चला है पहले ये देख़िए के आपके लेंलायन फौन पर incoming calls आ रहा है या नहीं अगर lane line काम कर रहा है तो lane line number से ही WhatsApp शुरू कर सकते हैं यहाँ पर mobile में app डाउनलेड करता है WhatsApp business app को चुने हैं क्योंकि normal WhatsApp पर ये trick काम नहीं करेगी आपको ये steps फोलो करने हैं आपको इसे चलाते हुए lane line number के आउस सकता होगी सबसे पहले business WhatsApp को mobile में डाउनलोड करें जिससे आप play store से डाउनलोड कर सकते तूसरा business WhatsApp इंस्टोल होने के बाद ये app OTP based registration के लिए number पूशेगी code plus 91 select करने के बाद lane line number को share के STD code के साथ लिखना होगा STD code लिखते होगता सुन ही अटा दीजिए जैसे 0755 share का code है तो सिर्फ 755 ही लिखिए lane line number जानने के लिए किसी mobile पर call करके आप check कर सकते नमबर aid करने के बाद ये app एक OTP भेजेगी lane line number के होजे से OTP SMS नहीं मिलेगा OTP time बितने का इंतजार कीजिए और call me का चुनाओ OTP verification के लिए कीजिए अब lane line पर आपको call आएगा और 6 digit का OTP सुनाई देगा OTP लिखने के बाद WhatsApp इसे verify करेगा आप app शुरू करने की regular process फोलो कीजिए lane line से WhatsApp यूज करने के क्या है फाइद है lane line number का उपयोग business WhatsApp पर करने का फाइदा ये है कि आप अजनबियों को अपना mobile number पोचाने से बचते है और lane line number का उपयोग कर रहे है तो आपको problem यह हो सकती है कि contact list manual aid करना पड़ेगा आप इसमें automated reply set कर सकते है आपको business app में messages को manage करने के तवाम विकल भी मिलेंगे तो दोस्तो आज के लिए इतना है अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो like और share धरूर किजिएगा अगर आपने अभी तक हमारा चनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजी